धर्मपुर कॉलोनी घाटीवाला गाँव में छह साल से पानी की समस्या बरकरार। अमृत योजना के तहत डाले थे पाइप, नहीं चालू की गई सप्लाई, लोगों में भारी रोष। धर्मपुर कॉलोनी घाटीवाला गाँव में महिलाओं और लोगों ने ममता ठाकुर और बलवान ठाकुर को पीने के पानी की समस्या के साथ साथ अन्य मूलभूत सुविधाएँ प्रदान करने की मुख्य मांगे रखी। लोगों ने ममता ठाकुर को बताया कि पिछले छः सालों से लोगों को घाटीवाला, गुग्गामाड़ी के आसपास की कॉलोनी के लोगों को पानी की समस्या है और यहाँ के लोगों को पीने का पानी नसीब नहीं हो रहा है। लोगों को पानी के टैंकर मंगवाकर पानी की आपूर्ति करनी पड़ रही है। लोग परेशान हैं। लोगों ने ममता ठाकुर को समस्याएँ बताई। पिछले दो साल से यहाँ अमृत योजना के तहत पानी की पाइपलाइन डाली गई थी, जिसे चालू नहीं किया जा सका है। इसके अलावा यहाँ गंदे नाले पर पुलिया बनाने की मांगें रखी हैं, जिससे यहाँ बच्चों के गिरने का खतरा मंडराया रहता है और गंदगी से लोग परेशान हैं, जबकि नाले नालियों में गंदा पानी खड़ा है और आने वाली गर्मियों में डेंगू, मलेरिया जैसी बीमारियाँ फैलने का खतरा मंडराने लगा है। लोगों ने इन समस्याओं का हल करवाने की मांगें की। वहीं ममता ठाकुर ने कहा कि इन्हीं समस्याओं का हल करवाने के लिए उनकी टीम हर गली मोहल्ले और कॉलोनी में लोगों की समस्याओं को सुन रहे हैं। उन्होंने कहा कि नगर परिषद एरिया के इस वार्ड की समस्याओं को प्रशासन के समक्ष रखकर इनका हल करवाने का पूरा पूरा प्रयास किया जाएगा ताकि यहाँ के लोगों को मूलभूत सुविधाएँ मिल सकें।
दो दिन पहले हम ग्रीन वैली में ऊपर भी थे, वहाँ भी सेम समस्या थी पानी की। वहाँ पे पानी आता है पर बहुत कम, यहाँ तो छः साल से पानी आया ही नहीं है। तो आपके सामने यहाँ गलियों के साथ साथ जो नालियाँ हैं उनका बुरा हाल है। अब गर्मियाँ आने वाली हैं, डेंगू भी फैल सकता है, अभी अभी कोरोना से उभरे हैं, कोई और नमी बीमारी ना कहीं समस्या ले ले। और ये आपके सामने है, ये स्पीड ब्रेकर ऐसे हैं और ये गली आगे गई हुई है, जो 15-16 साल से यहाँ रह रहे हो, गलियाँ अभी तक भी कच्ची हैं। और आगे एक चोई है, चोई से क्रॉस करना पड़ता है उसके गंदगी से निकल के। तो हम तो प्रशासन से यही गुहार लगाते हैं कि वहाँ पे आगे मंदिर जाते हैं, रोज़ सुबह सुबह उठ के जाते हैं, उस नाले, गंदे नाले से निकलना पड़ता है कि उसके ऊपर छोटी सी एक पुलिया लगवाई जाए।
आगे मंदिर है। पुलिया लगवा दे छोटी जिससे आने जाने में दिक्कत ना हो।
तो पुलिया लग जाए तो इनकी काफ़ी हद तक लोगों को, बच्चों को चोट नहीं लग सकती, बच्चे क्रॉस करते हैं वहाँ चोट भी लग सकती है। कहीं ना कहीं प्रशासन इन जगह पर फेल है, चाहे सरकार बीजेपी की है चाहे कांग्रेस की, हम किसी की बुराई नहीं करते, पर पब्लिक की जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनसे हम वंचित हैं। मेन समस्या हमारी पानी की है। पानी हमें बिल्कुल भी छः साल से देखने को भी नहीं मिला, पाइप डले को भी डेढ़ से दो साल हो गए हैं जो अमृत योजना के तहत पड़े थे, वो भी बहाने मारते हैं। अभी मैंने पीछे बात करी थी, वो कह रहे थे जी रेलवे की क्रॉसिंग में पानी नहीं आ रहा, तो वो करवाना तो इन्होंने है ना, पब्लिक ने तो टैक्स देने हैं, जब सब कुछ दे रहे हैं, रजिस्ट्रियां करवाई हैं, उसमें टैक्स लगे हैं, सारा कुछ लगा, तो पानी की समस्या बहुत बड़ी है, जो कि इस पब्लिक को ध्यान में रखते हुए हमने समस्या उठाई है। हर गली में जाएंगे, सबकी समस्या सुनेंगे हम।